Hello friends, welcome to my channel Sahu Science Classes. तो फ्रेंड्स, क्लास ट्वेल्थ यूपी बोर्ड वालों के लिए आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम इंग्लिश का मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर इंडिगो, इसके सारांश को थोड़ा सा बहुत ही बहुत ही शॉर्ट में समझा दूंगा। इसके सारांश को समझेंगे कि स्टोरी में एक्चुअली में है क्या, और उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि आपके एग्जाम में आएंगे, पक्का आएंगे। और लास्ट की वीडियो, लास्ट में बिल्कुल वीडियो के लास्ट में मैं एक लॉन्ग क्वेश्चन कराने वाला इसमें, ठीक है, जो 2023-22 मतलब प्रीवियस ईयर में बहुत बार आया है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। और आपको पता है कि 22 फरवरी से आपके एग्जाम स्टार्ट हो, हो जाएंगे, ठीक है, 22 फरवरी से आपके एग्जाम स्टार्ट हैं, तो आप पढ़ाई में बस लग जाइए और चैनल पे बने रहिए। चैनल पे देखिए physics, chemistry, math, Hindi, English, आपको सब कुछ तैयारी हो रही है, तो बस आप वीडियो को देखिए ध्यान से। आइए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो देखिए सबसे पहले इंडिगो, तो इंडिगो चैप्टर में है क्या एक्चुअली में, इसका पार्ट का सारांश देख लेते हैं ज़रा थोड़ा सा और फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए लुइस फिशर की पुस्तक the life of Mahatma Gandhi से इंडिगो की कहानी को उद्धृत किया गया है। तो महात्मा गांधी जी की एक्चुअली जो लाइफ थी, जीवन था, वहाँ से इंडिगो की कहानी को लिया गया है। अब कैसे लिया गया, कहानी का कथानक 1916 से 17 का है। इसका स्थान चंपारण है जो बिहार में है। आपको पता होगा कि गांधी जी की अगर आपने थोड़ी सी स्टोरी पढ़ी होगी तो चंपारण आंदोलन हुआ था, तो एक्चुअली में जो सारा मैटर है वो वहीं का है। गांधी जी ने सताए गए लोगों के लिए न्याय हेतु उच्च नेतृत्व क्षमता का परिचय दिया। इसके लिए उन्होंने तर्क लिए दिए और सशक्त रूप से वार्ताएं की। गांधी जी ने उस क्षेत्र के गरीब किसानों का नेतृत्व किया और बड़ी-बड़ी जागीरें थीं जिनके मालिक ब्रिटिश लोग थे और इनमें कामगार भारतीय काश्तकार होते थे और काश्तकारों को नील की खेती करने को मजबूर किया जाता था। राजकुमार शुक्ला नामक एक किसान गांधी जी से मिला और उनसे आग्रह किया कि वे उसके जनपद में आए ताकि किसानों को न्याय दिलाया जा सके। और पटना में गांधी जी राजेंद्र प्रसाद नाम के एक अधिवक्ता से मिले जो बाद में भारत के हमारे प्रथम राष्ट्रपति बने। गांधी जी के समर्थन में काफ़ी बड़ी संख्या में वकील और किसान उठ खड़े हुए। भाई गांधी जी तो थे, आपको पता है, साउथ अफ्रीका से भाई वो उन्होंने वकालत पढ़ी थी, है ना, वकालत हासिल करके लाए थे। और गांधी जी ने लोगों को ब्रिटिश राज्य के अन्याय के खिलाफ बहादुरी से संघर्ष करने का ढंग सिखाया और यह आंदोलन एक वर्ष तक चला। तो चंपारण आंदोलन जो था 1916 से 17 के बीच में एक वर्ष तक चला और यह सफल रहा और किसानों के पक्ष में अनेक सुविधाओं की घोषणा की गई। इस प्रकार गांधी जी ने नरसंहारता के विरुद्ध संघर्षरत होना सिखाया और स्वतंत्रता संग्राम के बाद वर्षों में हजारों भारतीयों ने स्वतंत्रता आंदोलन में अपना योगदान दिया। तो गांधी जी के ऊपर ये बेस्ड है और एक क्वेश्चन इसमें से पक्का आता है, एक लॉन्ग में आता है और एक शॉर्ट में आता है, तो इसलिए इस, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इसके बाद हम समझते हैं अगला हमारा क्वेश्चन आज का, जो कि है हमारा ये पहला शॉर्ट क्वेश्चन, ठीक है, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन देख रहे हैं सबसे पहले कि how was the, how was the Champaran episode a turning point to Gandhi ji, Gandhi ji life. मतलब चंपारण की घटना गांधी जी के जीवन में बदलाव लाने वाली कैसे सिद्ध हुई? तो the Champaran episode was a turning point in Gandhi ji life because he was successful in his method of civil disobedience in India for the first time. He declared that the British could not order him about him in his own country. इसका मतलब क्या हुआ? तो मतलब समझ लीजिए। देखिए, इसका मतलब ये हुआ, वो ये कहना चाह रहे थे कि चंपारण का घटनाक्रम जो था वो गांधी जी के जीवन में महत्वपूर्ण बदलाव लाने वाला सिद्ध हुआ, क्योंकि सविनय अवज्ञा आंदोलन भारत में पहली बार आरंभ किया गया जो पूरी तरह से सफल रहा, और उन्होंने घोषणा की कि मेरे अपने ही देश में ब्रिटिश लोग मुझे आदेश नहीं दे सकते हैं। ठीक है, मतलब उनका गांधी जी का रुतबा था बेसिकली। अब आता है why was Gandhi ji not, not permitted to draw water from the well at Rajendra Prasad, Prasad house in Patna. यानी कि पटना में राजेंद्र प्रसाद के घर पर गांधी जी को कुएँ से पानी क्यों नहीं खींचने दिया गया, मतलब गांधी जी को मना कर रहे हो भाई। तो देखो हुआ क्या, Gandhi ji was not permitted to draw water from the well at Rajendra Prasad house, यानी कि पटना में राजेंद्र, राजेंद्र प्रसाद के मकान पर गांधी जी को कुएँ से पानी नहीं खींचने दिया गया। अब क्यों? In Patna let some drops from his bucket should pull out the entire well, यानी कि क्योंकि उनकी बाल्टी से टपकी कुछ बूंदें पूरे कुएँ को ही प्रदूषित कर देती। The the happened as his servants did not know Gandhi ji was. यह इसलिए हुआ क्योंकि उनको, उनके नौकरों को ये नहीं पता था कि गांधी जी कौन थे, मतलब उनको नहीं पता था कि भाई गांधी जी से तुम किससे पंगा ले रहे हो। अब देखिए नेक्स्ट मैं आपको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराता हूँ, ये वाला, हाँ ये रहा, देखिए इसको जरूर कर जाइएगा। और 2023 में भी आया, आपको क्लियर क्लियर दिख रहा है कि ये 2023 में भी आया है, तो इसको जरूर कर जाइएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आराम से लिख लीजिएगा। ठीक है, वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट लेके आराम से लिख लीजिएगा। देखिए क्या है, why did Gandhi ji chide the lawyers who called on him to brief him, यानी कि यहाँ पर गांधी जी ने उन वकीलों को क्यों डांटा जो उनको स्थिति के बारे में अवगत कराने आए थे, या फिर why did Gandhi ji chide the lawyers, यानी कि गांधी जी ने वकीलों को क्यों डांटा। चाइड मतलब डांटना है, स्कॉल्ड है ना, डांटना। अब उन्होंने क्यों डांटा तो देखते हैं, ये समझते हैं इस बात को। देखिए एक्चुअली में हुआ क्या था कि those lawyers frequently represented peasant groups in court, यानी कि वे नकील, वे वकील न्यायालय में लगातार किसानों का प्रतिनिधित्व करते थे। और they and they told Gandhi ji about their cases and reported the size of their fee. उन्होंने गांधी जी के मुकदमों के बारे में बताया और अपने परश-, प-, पारिश्रमिक की धनराशि भी बताई, मतलब पैसे भी बता रहे हैं अपने। और Gandhi ji chided them for collecting big fee from the poor share croppers, यानी कि बेसिकली गांधी जी ने किसानों की फीस के रूप में अधिक धनराशि लेने के लिए वकीलों की निंदा की, जो कि वे लोग गरीब जो कि वे लोग गरीब बटाईदारों से वसूलते थे। यानी कि एक्चुअली में क्या कर रहे थे वो, वो जो वकील थे वो गरीबों से पैसा बहुत ज़्यादा ले रहे थे, है ना, उनके केसों को लड़ने का। तो इसलिए गांधी जी ने उनको डांटा, ठीक है। ये चीज़ थी बस, इसको आपको इंग्लिश में याद कर लेना है, ठीक है। इसके बाद हम एक और क्वेश्चन देखते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो कि है ये वाला। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये है, on what ground did the English owners of the indigo plantation demand compensation from the share croppers, यानी कि किस आधार पर नील की खेती कराने वाले अंग्रेज मालिक बटाईदारों से हर्जाने की मांग की। देखिए यानी कि मतलब जो किस आधार पर, मतलब किस टाइप पर वो बोल रहे हैं कि नील की खेती कराने वाले अंग्रेज मालिक बटाईदारों से हर्जाने की मांग कर रहे हैं, किस आधार पर, ऐसा क्या आधार है उनका। तो देखो, the English owners of indigo plantation demanded compensation from share croppers because Germany had developed synthetic indigo. नील की खेती करने वाले अंग्रेज मालिक बटाईदारों से हर्जाने की मांग की क्योंकि जर्मनी ने कृत्रिम नील का विकास कर लिया था। किसका? कृत्रिम नील का। कृत्रिम मतलब मानव द्वारा निर्मित। इस पर उन्होंने बटाईदारों के कारनामों से करारनामे प्राप्त किए कि उनको 15% व्यवस्था से मुक्त किया जाता है। तो देखो, they thereupon obtained agreements from the sharecroppers to pay them compensation for being released from 15% per agreement arrangement. तो व्यवस्था से मुक्त किया जाता है, इसके बदले वे उन्हें मालिक को हर्जाना भरें। ये है हमारा। अब देखिए हम लास्ट एक क्वेश्चन देखते हैं जो कि आपका 2023 में आया है। उस क्वेश्चन को ज़रूर याद करके जाइएगा, जो मैंने आपसे बोला था कि मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो ये वाला क्वेश्चन देखिए, देखिए कितनी बार आया, देखिए 2022 में, 22 में देखो एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार, और 23 में भी दो बार आया है। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको ज़रूर करके जाइएगा, ठीक है। और नीचे देखिए ये भी 2023 में भी, मतलब 2023 के मतलब बहुत बार आया है 2023 में भी, अलग-अलग सेटों में। देखिए क्वेश्चन क्या है एक्चुअली, मैं इसको समझ लेते हैं कि ऐसा क्या है इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन ये है, देखिए क्वेश्चन है हमारा कि why did Rajkumar Shukla invite Gandhi ji to Champaran, how did Gandhi ji solve the problems of farmers. यानी कि उन्होंने राजकुमार शुक्ला ने गांधी जी को चंपारण क्यों बुलाया और उन्होंने कैसे समस्या का समाधान किया। मतलब पूरा चैप्टर एक ही इसी क्वेश्चन में ये समझ लो। तो why did Gandhi ji do for Champaran, मतलब जो भी चंपारण के बारे में आ जाए कि चंपारण के लिए गांधी जी ने क्या किया, हमें आपको यही छाप देना है लॉन्ग क्वेश्चन में, ठीक है। तो आइए इसको समझते हैं। देखिए सबसे पहले स्टार्टिंग में कि Rajkumar Shukla was a share, uh, share cropper, है ना, वही खेती करने वाले लोग, share cropper of Champaran, Champaran के। He was a poor farmer and illiterate, वो पुअर गरीब किसान थे और इलिटरेट मतलब क्या होता है, अनपढ़। और he came to the Lucknow, और वो कहाँ पर आए, लखनऊ आए।
Congress session. कहाँ पर आए थे? Congress session. To complain Gandhi ji about the injustice of landlord system in Bihar, यानी कि कंप्लेंट करने आए थे किसका? लैंडलॉर्ड सिस्टम के बारे में। और जो इनजस्टिस हो रहा है, मतलब इनजस्टिस का मतलब क्या हो गया कि अन्याय हो रहा है उनके साथ। कैसा अन्याय हो रहा है, तो इधर देखिए ध्यान से, कैसा अन्याय हो रहा है उनके साथ। तो उनके साथ जो अन्याय हो रहा है वो ये हो रहा था, देखिए, वह बिहार में चंपा, जमींदारी प्रथा के अन्याय के विरुद्ध गांधी जी से शिकायत करने के लिए लखनऊ कांग्रेस के अधिवेशन में आए थे। ठीक है, उसके बाद देखिए, He invited Gandhi ji to visit Champaran. उन्होंने गांधी जी को इन्वाइट किया कि आप चंपारण में आइए। Shukla went to every place with Gandhi ji, वो हर जगह गए शुक्ला गांधी जी के साथ में। From Calcutta they reached Patna by train, Calcutta से वो पटना गए किससे? ट्रेन से। And from there they decided to go first to Muzaffarpur which was an which was en route to Champaran. यानी कि वहाँ ट्रेन से जब वो जा रहे थे तो उन्होंने वहीं से डिसाइड किया कि वो मुजफ्फरनगर जाएंगे, मुजफ्फरपुर जाएंगे, ठीक है, which was en route to Champaran, जो चंपारण के रास्ते में आता था। And Gandhi ji met many share croppers and lawyers, वो बहुत सारे शेयर क्रॉपर्स से मिले एंड लॉयर यानी वकीलों से मिले। He chided the lawyers for collecting big fee. अभी अभी क्वेश्चन आया था कि वो चाइडेड यानी कि वो उन्होंने डांटा किसको? वकीलों को, क्योंकि वो क्या कर रहे थे, शेयर कॉपर से बहुत ज़्यादा पैसे ले रहे थे। In Champaran district the India Indian tenants यानी कि share croppers worked for English man by cultivating the crop of indigo and surrendered the entire indigo harvest to them as rent. यानी कि यहाँ पर क्या बोला उन्होंने कि चंपारण डिस्ट्रिक्ट में हो क्या रहा था, जो इंडियन शेयर क्रॉपर्स थे वो क्या कर रहे थे, इंग्लिश लोगों के लिए, अंग्रेज लोगों के लिए काम कर रहे थे, और क्या उगा रहे थे उनके लिए, उनके लिए नील उगा रहे थे, ठीक है, indigo. And surrendered the entire indigo, और सरेंडर्ड यानी कि सारी इंडिगो किसको दे रहे थे, सारी नील किसको दे रहे थे, रेंट पे उन्हीं को दे रहे थे। And the share cropping arrangement was irksome to peasants. इसका मतलब क्या हुआ, देखिए इसका मतलब समझाता हूँ। देखो स्टार्टिंग से समझ लो यहाँ से कि उन्होंने क्या करा, गांधी जी अपने बटाईदारों और वकीलों से मिले और उन्होंने वकीलों को बटाईदारों से मुकदमे लड़ने की ज़्यादा फीस लेने की डांटा, और चंपारण जिले में बटाईदार ज़मींदारों के लिए नील की खेती किया करते थे और किराए के रूप में पूरी फसल को उन्हें दे दिया करते थे, और बटाई की व्यवस्था किसानों के लिए कष्टप्रद थी। अब अंग्रेज चाहते थे कि किसान उन्हें अपनी पंद्रह प्रतिशत व्यवस्था में से मुक्त करने के एवं हर्जाना दे, मतलब अब वो हर्जाना दे उन्हें, ये चाहते थे वो। तो देखो यहाँ पर क्या हुआ, गांधी जी देखो यहाँ पर थे, some to peasant, the British wanted compensation to be paid to them by the peasant as they release they them from fifteen percent arrangements. अब गांधी जी प्रोटेस्टेड, गांधी जी ने प्रोटेस्ट किया, Gandhi ji protested the system and the landlords agree to refund the to the extent of 25%, यानी कि गांधी ने प्रथा का विरोध किया तथा जमींदार किसानों को 25% तक की सीमा का तक धन लौटाने के लिए राजी हो गए। उसके बाद now the peasant saw that he had rights and defenders, यानी कि अब किसानों ने देखा कि उनके अधिकार और रक्षक मिल गए, यानी कि गांधी जी उनके साथ हैं। उसके बाद now the peasant saw that, ठीक है, दे लर्न करेज, उन्होंने करेज यानी कि उनमें साहस आया। Within a few years the British planters abandoned their estates which reverted to the peasants, यानी कि उसके बाद उन्होंने भाई जो जिसके पीछे सारा मसला हो रहा था कि अब वे हिम्मत करना सीख गए। कुछ ही वर्षों में ब्रिटिश ज़मींदारों ने अपनी जायदाद पूरी तरह से छोड़ दी और जो वापस किसानों को मिल गई। तो ये था हमारा इंडिगो चैप्टर, जिसमें मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिए, इससे ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं है, इतने में से आपका पूरा फंस जाएगा, ठीक है। तो अगर आपने वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं बहुत जल्द ऐसी ही इंपॉर्टेंट नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय गाइस।